Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ kachche kele ki recipe, जो बहुत ही टेस्टी और स्वास्थ्यवर्धक होती है। इसके अंदर मैग्नीशियम, पोटेशियम, फास्फोरस जैसे ऐसे एलिमेंट्स पाए जाते हैं जो हमारे शरीर के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं और इसके अंदर फाइबर की भी मात्रा काफ़ी पाई जाती है जो कि हमारे पाचन क्रिया के लिए भी ज़रूरी होती है। तो क्यों ना इस हेल्दी और टेस्टी recipe को आज हम अपने किचन में ट्राई करें। आज की recipe के लिए मैंने लिए हैं एक किलो कच्चे केले। इसको मैंने अच्छे से पील कर लिया है। सभी केलों को अच्छे से पील करने के बाद मैंने इसे अच्छे से वॉश कर लिया है। अच्छे से वॉश करने के बाद इसे हम छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। ज़्यादा फेमस kachche kele ki sabji दो तरीके की होती है, एक सरसों के मसाले में और दूसरी गरम मसाले में, पर हम बिना गरम मसाला और सरसों के ही बनाएंगे। इसमें डालने के लिए मैंने बेसिक से मसाले लिए हैं, जिसमें एक चम्मच जीरा, आठ दस काली मिर्च और दो टेबलस्पून लहसुन और एक इंच अदरक का टुकड़ा। इसको हम बारीक पीस लेंगे। फिर एक कढ़ाई में हम तेल गर्म करेंगे। kele ki sabji में और सब्जियों के मुकाबले में तेल थोड़ा ज़्यादा लगता है, पर मैं एक खास ट्रिक से इस सब्जी को बनाऊंगी जिसके अंदर तेल कम लगेगा। जब तेल गर्म हो जाए तब उसके अंदर हम डालेंगे हाफ टेबल स्पून जीरा और हाफ टेबल स्पून काली सरसों, दो तीन पिंच मेथी दाना और थोड़ी सी कलौंजी। कलौंजी भी सिर्फ दो चुटकी ही डालेंगे। जब ये अच्छे से ब्राउन हो जाए तब इसके अंदर हम कटे हुए केले डालेंगे और इसे हम तेल में अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। जब ये अच्छे तरीके से तेल में कोट हो जाए तब इसको हम दो मिनट के लिए ढककर पकाएंगे। शुरुआत में ही इसे ढककर पकाने से ये तेल कम एब्जॉर्ब करता है। इस ट्रिक से पकाने से एक तो तेल भी कम लगेगा और इसके अंदर जो हम मसाले डालेंगे उसका फ्लेवर सब्जी के अंदर तक बहुत अच्छे से समा जाएगा और सब्जी हमारी बहुत ही टेस्टी बनेगी। लगभग पाँच मिनट तक इसे ढककर पकाने के बाद जब इसका कलर थोड़ा चेंज हो जाए तब इसके अंदर हम डालेंगे पीसे हुए मसाले, जिसमें मैंने अदरक, लहसुन, काली मिर्च और जीरा पीसा है। इसको हम डाल देंगे और साथ ही डालेंगे सूखे हुए मसाले, लाल मिर्च पाउडर अपने टेस्ट के अनुसार, थोड़ी सी हल्दी और नमक स्वाद अनुसार। इसको हम डालकर मिक्स करेंगे और फिर इसे हम दो से तीन मिनट के लिए ढककर पकाएंगे।
हम इस सब्जी को पकाने के लिए पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करेंगे। बस हम इसे ढक कर पकाएंगे ताकि मॉइस्चर बना रहे और सब्जी में जो हमने मसाले डाले हैं वो अच्छे से सब्जी के अंदर मिक्स हो जाए। सब्जी को हम थोड़ा सा ब्राउन होने तक पकाएंगे ताकि इसके ऊपर अच्छा सा कलर आ सके, जो देखने में बहुत ही सुंदर लगता है और सौंधेपन की खुशबू भी आती है। जब ऐसा कलर, ऐसा टेक्सचर आ जाए तो हमारी सब्जी बनकर बिल्कुल तैयार है। इसको हम वैसे चाकू से कट करके भी देख लेंगे कि ये अंदर से अच्छे से पका है या नहीं। देखिए, हमारी सब्जी जो है बिल्कुल परफेक्ट कुक हो चुकी है। अब हम अपने गैस को बंद कर देंगे। ये सब्जी दाल चावल के साथ या पराठों के साथ बहुत ही टेस्टी लगती है। आप इसे पराठे के साथ जरूर ट्राई करें। अगर आपको मेरी ये recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को दबाकर ऑल पर प्रेस करना ना भूलें। Thanks for watching.